Hello friends, Shri Shrddha terrace gardening में आपका स्वागत है। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कंटिन्यू छोटे से टेरिस गार्डन में हमको फ्लावर भी मिले और ऐसे बिल्कुल फ़र्स्ट क्लास के Tamater भी मिले। आप देख रहे हैं बिल्कुल ऑर्गेनिक, और इधर बिल्कुल लदे हुए हैं ये देसी। ये देखिए बिल्कुल अंगूर का गुच्छा जैसे अंदरूनी पौधे वो डिस्टर्ब हो जाएँगे हमारे, बिल्कुल ऐसे लगे हैं और इस तरह के ये पक रहे हैं। और इधर बिल्कुल लाल हो गए हैं कुछ Tamater, और इधर भी ये देखिए पक रहे हैं। और ये देखिए गुच्छों में भी ये Tamater नीचे ये लटक कई सारे गुच्छे हैं और उतना ही ये छोटे छोटे ये लगे हुए हैं, ये देखिए। और बड़ों का भी ये गुच्छा है और इधर तो ये ढेर सारा है, ये देखिए दो तीन ब्रांच वजन से मेरी टूट गई। इधर ये देखिए लगे हैं छोटे बड़े सभी तरह के। तो दोस्तों नए Tamater तो लगे हुए हैं, साथ में छोटे छोटे ये बन रहे हैं Tamater, ये देखिए ये, और उतनी ही ये न्यू ग्रोथ हो रही है। ये देखिए इसमें फ्लावर आएंगे कितनी सारी, ये देखिए न्यू ग्रोथ है, Tamater भी बन रहे हैं, उतने Tamater लगे हैं ये। और मैंने क्यों इतनी नई न्यू ग्रोथ, क्योंकि मैंने एक वीडियो शेयर किया था, सप्ताह दस दिन हो गए, मुझे डेट अभी याद नहीं है, आप मेरे चैनल में दे सकते हैं। मैंने इन, इनको सबको प्रून कर दिया था, ये हार्ड प्रून किया था, ये देखिए। और ये देखिए साफ फंगीसाइड भी लगा, सबको प्रून। तो देखिए यहाँ से न्यू न्यू ब्रांच की आ रही है। और मैंने गोबर की खाद, सड़ी हुई लिक्विड, मैंने वो वीडियो बनाया था, वो दिया था। उसके बाद पंद्रह दिन बाद फिर से मैं, ये दस दिन आठ दिन हो गए, फिर से मैंने रिपीट किया है, फिर से ऑर्गेनिक, प्योर ऑर्गेनिक। उस बार तो थोड़ा मैंने कुछ इनऑर्गेनिक भी एक चम्मच मिला लिया था, तो अब इस बार पूरी ऑर्गेनिक मैं दे रही हूँ, जो कि फूलों और फलों से और भर देगी। बहुत ही अच्छी खाद है, लिक्विड टॉनिक है। इसी तरह के ये फ्लावर आएंगे और फ्लावर नहीं झड़ेंगे। तो फ्लावर झड़ने के मेन दो कारण होते हैं। ये देखिए ये इसे हार्वेस्ट कर लिए। अब जैसे ये Tamater इनकी ये हार्वेस्ट हो गया फ्रेंड्स, यहाँ से हम प्रून कर दें और इसमें तो Tamater बनेंगे। ये देखिए ये इनमें से बन रहे हैं। तो दोस्तों पूरा धूप भी इनको चाहिए और पानी उतना दें। देखिए ये मिट्टी अब हमारी ये मॉइस्ट हो गई है और तो हम इसमें खाद डालेंगे। लिक्विड टॉनिक में हल्की मिट्टी मॉइस्ट ऐसे रहे, गीली बहुत ना रहे तभी डालें, जिससे नुकसान ना करें, क्योंकि जड़ें तुरंत भोजन लेती हैं और अगर सूखी एकदम मिट्टी में डाल देंगे तो पौधे पर असर पड़ सकता है। तो धूप के साथ साथ पानी हल्का ही दें, मिट्टी में हरदम नमी बनी रहे, कीचड़ युक्त मिट्टी ना रहे, इससे फिर फ्लावर फूल नहीं बनेंगे, फूल झड़ेंगे, Tamater फिर कैसे हम हार्वेस्ट करेंगे। तो इसके लिए हमको पानी, धूप और खाद तीनों को हमको ध्यान रखना पड़ेगा। और दोस्तों फंगीसाइड माह में एक या दो बार दें, तो फंगीसाइड मैंने कई बार शेयर किया है, तभी इतने अच्छे Tamater का रिजल्ट <laughs> आपको मिलेगा।
डेली समय एक से डेढ़ पाव, दो पाव मैं Tamater तोड़ती हूँ। तो चलिए, और वो खाद ऐसी है दोस्तों कि जैसे अब Tamater लगे हैं, आप डाल दो, कुछ भी नुकसान नहीं करेगी, बहुत ही अच्छी खाद है। इस तरह के Tamater लगे रहें तो आप डालते रहो, और जब खाद दोस्तों अच्छी रहती है तो फिर बीमारी भी पौधे में बहुत ही कम लगती है, और जो रोग लगता है वो भी नहीं लगती है। तो चलिए वो खाद कौन सी है मैं आपको बताती हूँ। और Tamater भी हार्वेस्ट करेंगे दोस्तों, ये देखिए। और फ्रेंड्स ये गोभी में भी हमने डाला थी, इस तरह के फ्लावर बनने लगे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। उस खाद को मैं दोबारा बनाई हूँ, चार दिन पहले मैंने डाला था, इतना अच्छा रिजल्ट आया। इसके पहले भी मैं लिक्विड टॉनिक डालती हूँ, मतलब मैं बदल बदल के लिक्विड टॉनिक डालती हूँ दोस्तों, तभी ये इतना अच्छा है। छोटे सी जगह में ऐसे गोभी के पत्ते ये बढ़ गए हैं, और जो खाद मैं बारह से तेरह दिन पहले दी थी उसी में ये पौधे राकेट के जैसे बढ़े हैं, और इतना वो हो गया है, <laughs> नाइट्रोजन युक्त खाद थी और भी पोषक तत्व थे, लेकिन वो ताज़े गोबर से बना था, उसका रिजल्ट इतना अच्छा मुझे मिला। इसके बाद मैं अब दोबारा भी डाली हूँ, क्योंकि उसी से तो काम नहीं चल सकता ना, अलग अलग डाले उससे भी काम चलेगा, वही बहुत ही अच्छी थी, लेकिन बीच बीच में अलग अलग थोड़ा खाद दें, लेकिन उसमें पोषक तत्व तो सभी हो, तभी हमारे पौधे का मूड फ्रेश रहेगा और वो भोजन अच्छे बनाएंगे, खुश पौधे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देंगे और बीमार भी नहीं रहेंगे। एक ही खाद से बोरियत महसूस होती है, और फिर जब वो फ्री की इतनी सारी चीज़ें मिल जाएं तो फिर बनाने में क्या दिक्कत है। तो चलिए उस खाद को बताते हैं दोस्तों। वो ये खाद है, सरसों की खली है तीन चम्मच, दो चम्मच है नीम खली, पाँच बनाना पील हैं। ये चौथा दिन है, तीन दिन का रिजल्ट पूरा हो गया। आप इसको एक दो दिन और रख सकते हैं, विंटर है कोई नुकसान नहीं है, या कि फिर दो दिन तीन दिन में ही आप डाल सकते हैं। ये हमने इसको छान लिया है। ये देखिए बड़े दो पौधे में Tamater में डालना है, एक बोरी में लगा है तो उसके हिसाब से बता रहे हैं। अगर आप इकट्ठा देना चाहते हैं तो इसमें पाँच लीटर पानी और मिला लें, चार लीटर के लगभग है, पाँच से छः लीटर आप पानी मिला लें और पौधे को पॉट पौधे के हिसाब से आप डाल दें। तो हमारे इसमें दो पौधे लगे हैं और बड़ा है, ग्रोथ में अच्छा है, तो इतना टॉनिक ये हमने ले लिया है और ये एक मग्घा पानी मिला के हम डाल देंगे। ये फ्रेंड्स ये मिट्टी ऊपर की सूखी है, थोड़ा लग रही है लेकिन है मॉइस्ट। ये चारों तरफ से हम डाल देंगे। कहाँ से मोबाइल पकड़े तो नहीं बन रहा है, तो ये दोस्तों हमने डाल दिया। इसी का इतना अच्छा रिजल्ट है। होम मेड फर्टिलाइज़र जो लिक्विड टॉनिक तुरंत असर करती हैं। आप एक एक सप्ताह छः दिन, बहुत गैप न करिए। आज हमने डाला, पंद्रह दिन बाद डालें, नहीं पंद्रह एक सप्ताह यानी पाँच से सात दिन के अंदर ही इसी खाद को आप दे दें, नहीं तो दूसरी कोई होममेड बना लें जिसमें सभी पोषक तत्व हो पौधे के लिए। क्या है ना कि फिर वो रिजल्ट नहीं आता कि आप डाल दो अभी फिर दस दिन बाद दो, तो आप अभी डालेंगे तीन चार दिन में पौधे आपके तो बहुत अच्छे हो जाएंगे, लेकिन फिर वो कमज़ोर पड़ के कलियाँ झड़ने लगती हैं, पत्ते पीले पड़ने पड़ने लगते हैं, तो फिर फल कैसे तैयार होंगे? नहीं होंगे। तो यही सब डालना पड़ेगा।
तभी हमको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो मैं सप्ताह पाँच से लेकर सात दिन के बीच में मैं होम मेड लिक्विड टॉनिक बना बना के डालती हूँ, इसीलिए मुझे इतना अच्छा रिजल्ट मिला है। नमस्कार दोस्तों, अभी मैं तोड़ूँगी, इसके बाद बताती हूँ आपको। सभी ये Tamater जितने लगे हैं हाँ देसी छोटे बड़े सभी प्रकार के मैं तोड़ती हूँ, इसके बाद मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों, ये कुछ धनिया भी हम तोड़ लें, यहाँ की ये पहले तोड़ लें, कल इधर की तोड़ ले गए थे, आज इधर की। इसके बाद फिर ये हम गोबर की लिक्विड डाल देंगे, जो सड़ी हुई गोबर की खाद का लिक्विड है, आप स्प्रे कर दो पूरी धनिया हार्वेस्ट के बाद तुरंत आपके पाँच से छः दिन में फिर से हार्वेस्ट के लिए धनिया हो तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये बाद में करेंगे, अभी हमारी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। इनमें भी हमने गोबर जो है, गोबर की खाद है, उपलों का लिक्विड जो बना के डाल दो तो बहुत ही जल्दी आता है रिजल्ट। अब इसमें भी हम डाल देंगे कि फिर यही जो खाद हमने अभी दिखाया है उसी को थोड़ा सा डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, बनाना पील नुकसान नहीं करेगा। बाकी सरसों खली और नीम की खली भी नाइट्रोजन से भरी होती है, अच्छा हरा भरा कर देगी। तो दोस्तों, ये आज की मेरी हार्वेस्टिंग, इसकी ये बहुत ही टेस्टी Tamater होते हैं, परसों फिर से मुझे मिल जाएंगे। और भी पौधे रेडी हो रहे हैं तो फिर एक एक थाली Tamater तोड़ने को मिलते हैं। और ये हमने तुलसी हार्वेस्ट की है चाय और शाम की पूजा के लिए। और ये तो नमस्कार दोस्तों, थोड़े से भी लाइक्स अच्छा लगा हो वीडियो, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।